प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। मैं हूं आपका दोस्त महेश कुमार वैद्य। आज हम बात करेंगे haryana के चर्चित मुद्दे ई टेंडरिंग को लेकर के। विकास कार्य ई टेंडरिंग के माध्यम से कराने के haryana सरकार के निर्णय का विरोध लगातार बढ़ता जा रहा है। 27 फरवरी को पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली की सरपंचों की वार्ता विफल होने और मंगलवार दोपहर तक के लिए दिए गए अल्टीमेटम की समय सीमा निकलने के बाद अब सरपंच आर पार की लड़ाई के मूड में हैं। सरपंच बुधवार 1 मार्च को पहले पंचकुला पहुंचेंगे और फिर वहां से चंडीगढ़ पहुंचकर मुख्यमंत्री मनोहर लाल के आवास का घेराव करेंगे। ऐसा माना जा रहा है कि किसान आंदोलन की तरह ई टेंडरिंग के मामले में भी विरोध लंबा खिंच सकता है। सरपंचों के बीच अब बात 2 लाख रुपए की सीमा की भी नहीं है। आंदोलनरत सरपंच पूर्ण अधिकार चाह रहे हैं। सरकार जहां पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए ऐसा करने जा रही है, वहीं सरपंचों का कहना है कि चुने हुए जनप्रतिनिधियों से अधिक अफसरशाही पर भरोसा किया जा रहा है। सरपंचों का यह भी कहना है कि जिस समय ओम प्रकाश धनखड़ पंचायत मंत्री थे, उस समय सरपंचों के पास 20 लाख रुपए तक के विकास कार्य करवाने के अधिकार थे, मगर अब धनखड़ ने भी मौन साधा हुआ है। सरपंचों को 2 लाख रुपए से अधिक के काम केवल ई टेंडरिंग से ही करवाने के विरोध का औचित्य पूछने पर सरपंच एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष रणबीर समेण कहते हैं कि 2 लाख तो छोड़िए, उन्हें 20 लाख तक की सीमा भी मंजूर नहीं है। बेशक धनखड़ के समय की व्यवस्था वर्तमान से बेहतर थी, मगर वह पंचायती राज संस्थाओं की पूर्ण स्वायत्तता की लड़ाई लड़ रहे हैं। पंचायतों को उनका पूरा हक दिलाकर ही इस लड़ाई का अंत होगा। इधर इस मामले पर अब राजनीति भी तेज होती दिख रही है। ओम प्रकाश धनखड़ व जजपा के अध्यक्ष अजय चौटाला की नसीहत मिलने के बाद बबली का यह कहना मायने रखता है कि हमें सरकार चलानी है, संगठन के लोग अपना काम करें। इस बयान के बाद जजपा के संस्थापक अध्यक्ष अजय सिंह चौटाला काफ़ी गुस्से में दिख रहे हैं। तभी तो उन्होंने आज एक बयान में पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली को पागल तक कह दिया है। चौटाला के कड़े रुख के बाद बबली की कुर्सी सुरक्षित न होने की चर्चा भी, अटकलें भी कुछ लोगों ने शुरू कर दी है। मगर जब मुख्यमंत्री खुद पंचायत मंत्री बबली की तरह ई टेंडरिंग के पक्ष में मजबूती से खड़े हों तो बबली की बोली उन्हें शायद ही राजनीतिक नुकसान पहुंचाए। हाँ, अगर अजय चौटाला इस विषय में आक्रामक हुए तो फिर भाजपा जजपा गठबंधन के बीच दरार की संभावना बढ़ जाएगी। ई टेंडरिंग के विरोध के बीच थोड़ी देर पहले ही मुख्यमंत्री मनोहर लाल का यह बयान आया है कि ई टेंडरिंग को लेकर सरकार किसी तरह का समझौता करने के मूड में नहीं है। यह पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए लिया गया निर्णय है। ई टेंडरिंग को लेकर यह समझना जरूरी है कि पिछले कार्यकाल में सरकार पंचायत प्रतिनिधियों के माध्यम से ही 20 लाख रुपए तक के विकास कार्य करवा रही थी। हालांकि यह सीमा घटती बढ़ती रही है, मगर तब और अब में काफ़ी बदलाव भी आया है। धनखड़ के पंचायत मंत्री रहते औसत लगभग 2000 करोड़ का बजट पंचायतों को मिलता था। तब 80% राजस्व बजट और 20% पूंजी बजट यानी कैपिटल बजट की हिस्सेदारी थी। वर्तमान की बात करें तो अब पूंजी बजट बढ़कर 31% पहुंच गया है शेष राजस्व बजट है। जहां तक पारदर्शिता की बात है तो ये सच है कि सरकार का प्रयास ईमानदारी सुनिश्चित करने के लिए है, मगर लोकतंत्र में अगर लोक के चुने हुए प्रतिनिधियों पर अविश्वास व्यक्त किया गया तो ये शुभ संकेत नहीं है। सरकार की नई नीति से अधिकारियों के पास अधिकार बढ़ेंगे। जब सरकार अधिकारियों की ईमानदारी सुनिश्चित करने के लिए मैकेनिज्म तैयार कर सकती है तो सरपंचों को अधिकार देकर भी पारदर्शिता के लिए अच्छा मैकेनिज्म विकसित किया जा सकता है। यह बात हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि ये सरपंचों के बीच से निकली आवाज़ है। देखना है सरकार उनकी आवाज़ को कितना सुन पाती है।